आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए गेहूं के आटे से एकदम क्रिस्पी करारी रेसिपी, जिसे आप झटपट मिनटों में बना सकते हैं। इसके लिए ना तो आपको आटा गूंथने की ज़रूरत है, फटाफट से ये रेसिपी तैयार हो जाएगी। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए। तो एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में एक चम्मच हम डालेंगे तेल। उसके बाद आधा आधा चम्मच मैंने यहाँ पर सरसों ली है, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा लिया है और एक चम्मच लिए है तिल। तिल डालने से जो नाश्ते का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आएगा। एक से दो मिनट के लिए इसको हल्का सा भून लेंगे। जब ये हल्का सा भुन जाएगा तो उसके बाद मैंने एक हरी मिर्च लिया है जिसको बारीक काट लिया है, उसको भी इसमें डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये मिक्स हो जाएगी तो आप कोई भी कटोरी कप सेट कर लीजिए, उसी से ही आपने सारा काम करना है। तो मैंने एक कटोरी के करीब यहाँ पर डाल दिया है पानी। पानी जब गर्म हो जाएगा, उबाली आनी शुरू हो जाएगी, तो उसमें हल्का सा नाश्ते को कलर देने के लिए मैं यहाँ पर एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ हल्दी। तो हल्दी डाल लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है, थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे, इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम गैस पर ही सारा काम करना है। एक से दो मिनट में ही आप देखेंगे कि जो आटा है वो हमारा इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से मिक्स करते हुए आटा जो है एक डोकी फॉर्म में आ जाएगा। तो इसको हल्का सा ठंडा कर लेंगे। जो आटा है हमारा ठंडा हो चुका है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाला है, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है। उसके बाद मैंने लिए हैं दो उबले हुए आलू और इसको बारीक वाले ग्रेटर से हम इन आटे पे आलूओं को ग्रेट कर लेंगे, जिससे जो नाश्ता है वो हमारा काफ़ी अच्छा बनेगा, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। आलू मेरे ग्रेट हो चुके हैं। उसके बाद इसमें डालेंगे खूब सारा धनिया। धनिया डाल लेने के बाद हाथों से हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है। तो इसी करके आलूओं को बिल्कुल बारीक वाले ग्रेटर से लिया है, जिसे हमें मिक्स करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो इस तरीके से अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। आलू और आटा जो है वो आपस में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए। एक से दो मिनट में ये सारा काम हो जाएगा। तो एक से दो मिनट हो चुके थे, जो आलू है वो आटे में अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। उसके बाद एक नींबू से बड़े साइज़ का हम पेड़ा तोड़ लेंगे। इस तरीके से हम इसे एक रोल कर लेंगे और रोल कर लेने के बाद हथेली से हल्का सा फ्लैट कर देंगे। तो मैं इस तरीके से बना रही हूँ, टिक्की की शेप दे रही हूँ, आप कोई और शेप भी दे सकते हैं। तो सारा नाश्ता मेरा तैयार हो चुका है। कढ़ाई में मैंने तीन से चार बड़े चम्मच तेल डाल लिया है। एक एक नाश्ते को इसमें डालते जाएंगे और इसे हमें दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम गैस पर ही इसको सेक लेना है, वरना आटा जो है वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। लो टू मीडियम गैस पर आप इसको सेकेंगे तो ये नाश्ता है वो काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। और आटे से बना रहे हैं तो ये काफ़ी मतलब ऑयली भी नहीं होगा, बहुत कम तेल में ये नाश्ता हमारा जो है वो बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो नाश्ता मेरा तैयार हो चुका है, तो इसको निकाल लेंगे। इसके बाद दूसरे बैच को भी इसमें डालेंगे।
तो दूसरा बैच भी मैंने डाल लिया है और इसको भी हम क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो सारा नाश्ता मेरा तैयार हो चुका है। देखिए कितना क्रिस्पी हमारा नाश्ता तैयार हुआ है। और उसके बाद मैंने थोड़ी सी यहाँ हरी मिर्च ली है, जिसको भी हल्का सा फ्राई कर लिया है। इस तरीके से गेहूं के आटे की रेसिपी आप कभी भी मिनटों में झटपट से मेहमानों को, बच्चों को कभी भी खिला सकते हैं। गेहूं के आटे की रेसिपी है तो यह हेल्दी भी है, एकदम खस्ता करारी रेसिपी है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, ना तो ज़्यादा ये ऑयली बनती है, ये तो एकदम खस्ता करारी रेसिपी बनेगी। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर दबाना, जिससे कि आपको मेरी सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।